नमश्कार जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Instagram Reels बहुत जल्दी ही इंडिया में रोल आउट हो जाएगा उसकी टेस्टिंग शुरू हो चुकी है आप मेंसे कई लोगों ने मुझसे Instagram पर कॉंटेक्ट किया और पूछा कि भीया जो Instagram Reels आएगा उसका लुक कैसा होगा और किस इंडिया में हो सकता है कि इंडिया में लॉच हो जाए वीडियो को अंतक देखेगा जिसे आप एक-एक चीज को समझपाएं बड़ी मुश्किल से उसकी एक वीडियो मुझे मिली है कि किस सरह से सथ सथ इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजेगा कमेंट कीजेगा वीडियो पर और शेयर कीजेगा इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करके बल आइकन को दबाएगा चलिए आप पीसी पर चलते हैं और देख लेते हैं कि किस तरह से इंस्टाग्राम रील्स काम करेगा तो चली शुरुबात करते हैं वीडियो की और देख लेते हैं कि किस तरह से आपको अपडेट मिलेगा जब आपकी इंस्टाग्राम के अकाउंट पर कुछ ऐसा आइकन बनके आने लग जाए तो आप समझ लीजेगा कि आपको इंस्टाग्राम रील का अकाउंट आपको मिल चुका है यह बहुत असान है इसको बहुत कम ऐसे स्टेप्स हैं जो आप टिक टॉक पर कलते थे लगबग लगबग वो ही सारे स्टेप्स जो है वो आपको इसके अंदर मिलेंगे बस आपकी जितने भी वो शॉट वीडियोज होंगे जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो वो आपको सारे इसी आइकन के अंदर आपको मिलेंगे यानि कि आपकी जितनी भी शॉट वीडियोज होंगी जो कि आप 15 सेकिंड की या एक मिनिट की बनाएंगे वो है सारी की सारी आपको इस टैप के अंदर या इस बटन के अंदर आपको मिलेगी और इसी में प्लस पे साइन करने के बाद आप अपनी शॉट वीडियोज को यहाँ पर बना पाएंगे हालाकि अभी यह बीटा वर्जन में है यानि कि अभी बहुत टेस्टिंग वर्जन में है और इंडिया में इसकी टेस्टिंग कुछी अकाउंट पे हुई है लेकिन कुछ अकाउंट पे हुई है यह भी राज है तो वीडियो के साथ पूरा बने रहीएगा आपको मैं पूरी जानकारी इसके अंदर दूगा और एक थमसप दे दीजेगा मुझे इस वीडियो में जिससे मुझे भी लगे कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देख रहे हैं अब आगे चलते हैं और आगे आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपको ये सारा काम करना होगा तो अगर आप इसके अंदर अपनी effects को लगाणा चाहते हैं तो effects panel में जैसे ही आप इसको खोलेंगे तो आपको effects panel पर जाना होगा और effects panel के अंदर आप उस सारे जितने भी effects हैं वो आपको महाँ पर देखने कोमल जाएंगे जो की बहुत ही असान है बहुत असान है इसमें आपको कोई problem किसी तरिके की नहीं होगी इसी तरह से आप इसमें अपना टाइमर को भी set कर सकते हैं जैसे आप टॉक पर करते थे कि अगर आपको 3 second का timer चाहिए है या 5 second का timer चाहिए है या आपको 10 second का timer चाहिए है तो वो भी आप इसके अंदर असानी के साथ यहां पर set कर सकते हैं, इसमें कहीं आपको problem नहीं होगी, यह पूरा interface आपको आज इसका समझा दोगा, उसी तरह से अगर आप अपने वीडियो में कुछ slow motion या speed लेकर जाना चाहते हैं, तो वो भी आप यहां पर set कर सकते हैं, उसम अगर हम देखें, तो आप इसके अंदर अपनी जो timing है, उसको भी आप set कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको शुरुबात में बताया, और उसमें cut भी कर सकते हैं, कि आपको इसमें कितना portion चाहिए, और कितना portion आपको नहीं चाहिए, अपनी पूरी वीडियो को करने के बाद, आप इसके अंदर share करेंगे, और share करने का तरीका वही है, जो आपका Instagram का होता है, या TikTok का होता था, कि आप उसके अंदर trending hashtag को इस्तमाल कर सकते हैं, और आप इस वीडियो को अपनी Instagram की feed पर भी इसको डाल सकते हैं, और आप इसको Instagram Reel की official video है, जिसमें आपको पूरा वही सी समझाई गई है, जो मैंने अभी आपको समझाई है, जिसमें आप meme मना सकते हैं, और TikTok की तरह जो भी आप करना चाहते थे, वो कर सकते हैं, और इसको आप अपनी feed पर, story पर, और जो Reel का option आएगा, उसमें आप share कर सकते हैं, तो आ watching!